Hello guys good morning welcome to another vlog mummy papa सुबह सुबह चले गए, जैसे हर बार होता है। पेनी सैड होके नीचे बैठी थी, मेरे पीछे अभी नहीं दिख रही है। और ये वाला जो जगह है, ये मैं क्लीन कर रही थी, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा डस्ट आती है और उससे भी ज़्यादा आती है पेनी के बाल। देखो नीचे बैठी है वो सैड होके, देख रहे हो? तो ये जगह क्लीन करना पड़ता है हर रोज़ और कभी अगर मुझे बहुत ज़्यादा काम है मतलब back to back flights है या काफ़ी ज़्यादा यूट्यूब के काम बचे हैं तो एक आधा दिन मैं स्किप करती हूँ। पर ऊपर ऊपर से मैं क्लीन करती रहती हूँ। आप हर समय देखते होंगे जब भी मैं वीडियो भी बनाती हूँ, जब भी दिखता है मुझे कुछ छोटा मोटा चीज़ें गिरे हैं उसमें, धूल हो और या पेनी के बाल हो तो मैं उसको ठीक करती रहती हूँ। आज संडे नहीं था, फिर भी हम थोड़े बहुत क्लीनिंग कर रहे थे। बेडशीट और वगैरह वगैरह जो भी है वो सब वॉशिंग मशीन में भी डाल दिए थे। और बेडशीट को निकालने के बाद जो नया वाला बिछाना होता है ना, उसमें मुझे थोड़ा सा दिक्कत होती है। और ये वाला विंडो भी थोड़ा सा डर्टी हुआ था तो उसको भी मैंने क्लीन कर दिया। अभी मैं बालों में तेल लगाऊँगी, कुछ दिनों से मैं ऑयलिंग नहीं कर रही थी क्योंकि गर्मी इतना ज़्यादा हो गई है। ऑयलिंग करने के बाद ना एक अजीब सा ही चिपकू चिपकू फीलिंग होती है आपको, जो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और ये कुछ ऑयल्स है जो ना पहले मैं खरीदी थी, पता नहीं कहाँ से, कुछ दिन मैं भूल गई इसके बारे में। तो छोटा छोटा ऐसे बॉटल्स आते हैं, चार नहीं आठ, और एक दो यूज़ किया था मैंने, बाकी पड़ा था। आज से मैं वो लगाना स्टार्ट किया। अगर अच्छा काम किया तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगी। पर वो हेयर ग्रोथ सीरम जो है ना, वो मैं कंसिस्टेंटली यूज़ करती हूँ। ऑयलिंग के लिए मैं नॉर्मली कोकोनट ऑयल यूज़ करती थी, पर अभी ये बचा है तो देखती हूँ उसको यूज़ करके कैसा काम करता है। और अभी मैं यूनिफॉर्म को आयन करूंगी और ये देखो जो है थर्टी सेकेंड वेट करना पड़ता है। फिर मैं यहाँ पे चेक कर रही थी बस कि गर्म हुआ है कि नहीं, और हाथ ही जल जा रही थी मेरी। तो यही प्रॉब्लम होती है पता है, सेफ्टी ग्लव्स जो है वो हमेशा पहन के ही करना है आपको। मैं लेज़ी फील करके कभी कभी वो नहीं पहनती हूँ और कितनी बेवकूफ़ हूँ मैं, मतलब मुझे लगा कितना ही गर्म होगा, काफ़ी ज़्यादा गर्म थी गाइस। जो नॉर्मल हमारे होते हैं ना आयन, उससे काफ़ी ज़्यादा गर्म थी, पर क्योंकि वो हार्ड सरफेस थी तो जला नहीं था, ब्लिस्टर भी नहीं हुआ था। You can see I carried on with my word. जला नहीं था पर जलन तो हो रही थी थोड़ा सा, मतलब कुछ हाफ एन आवर के लिए ऐसा बर्निंग महसूस हो रहा था। फिर मैं यहाँ पे लगा रही थी टूथपेस्ट, क्योंकि ये काफ़ी अच्छा काम करता है। अगर डायरेक्टली आप पानी में डुबो दोगे या आइस लगा दोगे तो ब्लिस्टर फॉर्म हो जाती है। जब भी ऐसा छोटा मोटा कहीं लग जाए ना, आप टूथपेस्ट लगा देना तो वो जो बर्निंग है वो सबसाइड हो जाएगी और फिर ब्लिस्टर भी नहीं होगी। यहाँ पे मैं पेनी को खाना खिला रही थी, फिर हम लोग भी खाना खाएंगे। आज था संडे और आज मेरी शाम की फ़्लाइट है। ठीक है, मतलब दिन भर घर पे रहे हम, खाना एक साथ खाए, पर हाँ शाम को मुझे निकलना पड़ेगा। मोस्टली संडे को अगर मेरी फ़्लाइट नहीं होती है या मॉर्निंग फ़्लाइट होती है तो शाम को हम बाहर कहीं जाते हैं घूमने, नहीं तो ऐसे ही मतलब छत पे भी बैठे होते हैं, बातें करते हैं। पर हाँ आज मेरी फ़्लाइट है और अभी back to back दो दिन आ, मेरी फ़्लाइट है ऐसे, आ, मतलब रात को शाम की फ़्लाइट, मतलब मैं सुबह लौटूंगी। और पेनी ऐसे सो रही है। यहाँ पे मैं रेडी होने के लिए आ गई थी ना, और रेडी होने से पहले ना मैं थोड़ा सा पढ़ाई कर रही थी। कल मेरी एग्जाम है और एग्जाम में मुझे नाइन्टी परसेंट मिलना पड़ेगा तभी मैं पास होंगी। ये तो बहुत ही अनोइंग है क्योंकि स्कूल में कॉलेज में कभी भी मुझे इतना ज़्यादा मार्क्स नहीं आते थे। अगर इतना ज़्यादा मार्क्स आता तो शायद पता नहीं मैं क्या तो करती। अब देखो यहाँ पे मैं हाफ एन आवर के लिए सो जाऊंगी क्योंकि रात भर जगे रहना पड़ेगा। नींद तो नहीं आएगी पर ऐसे ही सोती रहूँगी बस। और यही करते करते टाइम हो गई उठने का। पेनी तो सो रही है मस्त, पर मुझे तो जाना पड़ेगा। पेनी के डैडी बाहर कुछ मैच वगैरह देख रहे थे। और हाँ, हम लोग के बीच में ये अंडरस्टैंडिंग है, जब भी उनका काम होता है मैं उनको भी डिस्टर्ब नहीं करती, जब मेरा काम होता है वो घर पे भी होते हैं फिर भी मुझे डिस्टर्ब नहीं करते। अभी यहाँ पे मैं मेकअप कर रही हूँ। मेकअप की जो रूटीन है आपको पता है ज़रूर। सबसे पहले प्राइमर, यहाँ पे तो मैं मॉइस्चराइजर लगा रही हूँ, स्किन केयर कर लिया। और सबसे पहले मैं लगाती हूँ प्राइमर। और वो जो मैं टिक टैक क्लिप खरीद के लेके आई थी ना मम्मी पापा के साथ जाके, तो आज मैं वही लगा के मेकअप करने वाली थी। एक्चुअली इसी के लिए खरीदा था मैंने। हेडबैंड जो है ना वो लगाने के बाद बाल थोड़ी सी ऐसी वेवी हो जाती है सामने से, जो कि अच्छा नहीं लगता, फिर बाद में ठीक करना पड़ता है मुझे। पिलग्रिम का ये स्क्वालिन लिप सीरम है जो कि काफ़ी अच्छा है। अभी मैं शिया बटर और बोरोलिन छोड़ के यही लगा रही हूँ हर समय। अ, सबसे पहले मैक का फिक्स प्लस लगा दिया, फिर प्राइमर लगा के, फिर फाउंडेशन, कंसीलर, कॉन्टोर एंड सब कुछ ब्लेंड करने के बाद मैं यूज़ करती हूँ ब्लश ऑन। ब्लश ऑन लगाने के बाद मैं ना आजकल एक ऐसे टिश्यू पेपर लेके डैब डैब करती हूँ पूरे फेस में, ताकि जो भी एक्सेस मेकअप लग गई है ना वो निकल जाए। तो उससे क्या होती है ना कि आपकी मेकअप जो है वो फ्लॉलेस लगती है और केकी नहीं होता। आप भी करके ट्राई करना। और एक भी ट्रिक मैंने देखा था जो कि था आप वो टिश्यू पेपर के ऊपर से पाउडर लगाओ तो फिर आपका जो मेकअप है वो अगर आपको क्रीज हो जाते हैं या केकी हो जाती है वो बिल्कुल नहीं होगा। पर हाँ, मेरे पास इतना टाइम नहीं था तो मैंने टिश्यू पेपर से ऐसे डैब डैब कर दिया। And then I was almost done. Mascara लगाना है मुझे और लिपस्टिक। मस्कैरा मैं सेटिंग स्प्रे लगाने के बाद लगाती हूँ, क्योंकि अगर पहले लगा लोगे और वो वाटरप्रूफ नहीं है तो वो आई लैशेस में कलेक्ट होके डॉट डॉट हो जाएगा ऐसे आंखों के नीचे और वो बिल्कुल नहीं हटेगा। आप भी ऐसा करना अगर आप वाटरप्रूफ मस्कैरा यूज़ नहीं करते हो तो। मुझे वाटरप्रूफ मस्कैरा यूज़ करना बिल्कुल भी नहीं पसंद, मैं नॉर्मल वाला यूज़ करती हूँ हमेशा से। एंड यहाँ पे मैं रेडी हो गई, आपको बाई करके निकल रही हूँ। पेनी ऐसे देख रही है मुझे कि कहाँ जा रही है, पर हाँ पेनी को पता होता है जब भी मैं यूनिफॉर्म पहनती हूँ कि मैं चली जा रही हूँ। अभी पेनी और पेनी के डैडी मस्त चिल करने वाले थे और मुझे बिल्कुल भी जाने का मन नहीं कर रहा था। संडे को थोड़ा सा ऐसे घूमने जाने का मन करता है, नहीं तो हम घर पे भी रहते हैं तो छत पे जाते हैं पेनी को लेके, बातें करते हैं, मैच देखते हैं, नहीं तो। पर हाँ आज ये वाली फ़्लाइट है, क्या ही कर सकते हैं। कल सुबह एग्ज़ाम भी है तो वापस लौट के मुझे थोड़ा बहुत पढ़ाई भी करना पड़ेगा। मैं वापस लौटी थी करीब साढ़े चार बजे, हाँ थोड़ा जल्दी लैंडिंग हो गई थी आज। और आके मैं थोड़ा सा शॉक हो गई कि पेनी कहाँ चली गई, बाहर तो दिखी नहीं। और यहाँ पे देखो बेडशीट के अंदर ऐसे घुस गई कि दिखाई भी नहीं दे रही है। <laughs> आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखो <laughs> आपको दिखाई दे रही है क्या, कहाँ सो रही है, देखो इधर सो रही है। अभी मैं थोड़ा सा परेशान करूंगी पेनी को, क्योंकि वो ना हमेशा जब भी मैं आती हूँ उसको समझ आ जाता है, पता नहीं आज दोनों ही बिल्कुल गहरे नींद में सो गए। मैं चले जाने के बाद क्या खाया क्या पिया पता नहीं, दोनों बिल्कुल भी नहीं उठे। नहीं तो पेनी क्या करती है, जब भी मैं आ, मतलब लिफ्ट से निकलती हूँ ना उसकी आवाज़ से ही समझ जाती है कि मैं आ गई, भले ही वो कितनी भी रात को कितनी भी अर्ली मॉर्निंग हो। बालों में फिर से मैं टिक टैक क्लिप लगा लिया था ताकि बाल बेंड ना हो। जब भी मेरी back to back flight होती है तभी मैं बालों को थोड़ा सा मेंटेन करके रख, ताकि मुझे हर रोज़ वॉश ना करना पड़े। हर रोज़ हेयर वॉश करना शैम्पू से इट्स नॉट गुड.
तो वही है, तीन दिन अगर मेरी back to back flight है तो मैं एक ही दिन वॉश करती हूँ एंड then तीन दिन चलाती हूँ। फिर यहाँ पे मैं मेकअप रिमूव कर रही हूँ using this cleansing balm by Clinique. ये मेरे फेवरेट मेकअप रिमूविंग बाम है और next thing is Bioderma micellar water जो मैं पसंद करती हूँ, पर सबसे ज़्यादा तो मैं क्लिनिक का क्लेंजिंग बाम ही पसंद करती हूँ। And next is the Bioderma micellar water. यहाँ पे मैं थोड़ा सा स्किन केयर कर रही थी क्योंकि कल मैं फिर से जब जाऊँगी तब भी स्किन केयर करूँगी। ऐसे दिन में एक ही बार टाइम होती है मुझे स्किन केयर करने का। मुझे सोने का मन तो कर रहा था पर मेरी कुछ काम बचे हुए हैं जो मुझे करके सोना है। कल तो मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलेगी, सुबह उठकर मुझे थोड़ा सा पढ़ाई भी करनी पड़ेगी। तो जो भी यूट्यूब का काम था, मेरा वीडियो वगैरह थोड़ा सा फिनिशिंग का काम बचा था, वो करके मैं वीडियो स्केड्यूल करके फिर जाके सो गई थी। And yes, this is the snail essence. ये मैं करीब तीन साल से कंटिन्यूअसली लगा रही हूँ। इससे मेरे स्किन का जो टेक्सचर है वो काफ़ी इंप्रूव हुई है। थोड़ा महंगा है पर हाँ, एक बॉटल मेरे जो है वो तीन चार महीना लास्ट करता है। And this is the ceramide cream जो मैं डॉट एंड की से अभी खरीदी, बहुत ही अफोर्डेबल है, कुछ टू नाइन्टी रुपीज़ ऐसा था। मैं आपको बाद में इसका रिव्यू दूंगी अगर बहुत अच्छा काम करेगा तो। मैं जब सोई तब ऑलमोस्ट सुबह हो गया, आप देखो साढ़े पाँच बज गया था, पर सारा काम मेरी ख़त्म हो गई थी। एटलीस्ट मैं काम ख़त्म करके सोई। फिर जाके मैं दस बजे उठी थी। दस बजे उठने के बाद मैं पढ़ाई किया, आपके साथ मैं बातें नहीं कर पाई और वीडियो भी नहीं बनाया मैंने। पढ़ाई वढ़ाई करने के बाद मैं नहा लिया था और यहाँ पे मैं रेडी होंगी। अभी बज रहा था एक और मेरी एग्ज़ाम है दो बजे से और मुझे फ़्लाइट के लिए जाना है साढ़े पाँच बजे। तो मैं एक ही बार में मेकअप कर लूँगी क्योंकि एग्ज़ाम के लिए भी हमें फुल ग्रूमिंग करके अच्छे से अटायर पहन के ही बैठना पड़ता है। वहाँ पे देख रहे हो ना मेरी ब्लेजर जो है ये देखो पहन लिया, तो ऐसे बैठना पड़ता है जैसे आप मुझे देख रहे हो। एग्ज़ाम ऑनलाइन होती है, एक डिवाइस में वीडियो चलते हैं और दूसरे डिवाइस में एग्ज़ाम देते हैं हम। एक घंटे की एग्ज़ाम है, मैं पूरा एक घंटा लेती हूँ। कोई लोग होता है जल्दी जल्दी करके ख़त्म करके निकल जाते हैं, वो लोग बहुत इंटेलिजेंट है, मुझे थोड़ा टाइम लगती है, मैं अच्छे से क्वेश्चन पढ़ती हूँ, एक बार नहीं दो तीन बार फिर जाके क्वेश्चन आंसर करती हूँ। So all the best to me. मैं आपके साथ फिर से मिलती हूँ एग्ज़ाम के बाद और नए vlog में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखना, बहुत खुश रहना और वीडियो पसंद आई तो एक लाइक ज़रूर कर देना। Bye bye, take care.